दिल्ली से बहन की शादी में गांव जा रहे एकलौते भाई का शव mairwa रेक पॉइंट माल गोदाम के समीप गड्ढे में मिलने से परिजनों में चीख पुकार मच गई। शौच करने जा रहे लोगों ने शव को सुबह देखने के बाद शोर मचाने पर स्थानीय लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। वहीं स्टेशन मास्टर ने सूचना थाना प्रभारी प्रमोद शाह को दिया। उसके बाद थाना प्रभारी प्रमोद शाह ने अपने दल बल के साथ घटना स्थल पर पहुंचकर शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए siwan सदर अस्पताल भेज दिया। वही शव मिलने के छह घंटे बाद शव की पहचान की गई है। मृतक siwan जिले के एमएच नगर हसनपुरा थाना क्षेत्र के रामपुर गांव के अजय कुमार राम के 22 वर्षीय पुत्र अनूप कुमार के रूप में हुई है। इधर पुलिस मृतक के परिजनों के संपर्क में जुटा हुआ है। परिजनों ने बताया कि 5 जून को बहन की शादी के लिए अनूप दिल्ली से गांव के लिए निकला था, जो मोबाइल डिस्चार्ज होने पर दूसरे के मोबाइल से गोरखपुर पहुंचने पर घर वालों से बातचीत किया। उसके बाद उसका पता नहीं चला। 6 जून की रात तक घर नहीं पहुंचने पर उसके परिजनों ने खोजबीन शुरू कर दिया, लेकिन उसका कोई पता नहीं चला। 7 जून को दोपहर में उसका शव मिलने की सूचना परिजनों को मिलती है। परिजन mairwa पुलिस से संपर्क कर siwan सदर अस्पताल पहुंचे तो शव की पहचान किए। मृतक के कमर और पेट में चाकू का निशान देखा गया है, लेकिन इस हत्या के कारणों का पता नहीं चल पाया है। इस संबंध में थाना प्रभारी प्रमोद शाह ने बताया कि शव की पहचान हो गया है, शव को परिजनों को सुपुर्द कर दिया गया है। परिजनों के आवेदन पर पुलिस आगे की कार्रवाई करेगी। हालांकि पुलिस मामले की छानबीन में जुटी हुई है। मृतक अनूप कुमार की हत्या दर्दनाक तरीके से किया गया है। उसे चाकू मारकर हत्या कर साक्ष्य छुपाने के लिए उसके शव को mairwa रेक पॉइंट के पास फेंक दिया गया है। वह तीन संतानों में इकलौता भाई था। उसकी छोटी बहन की शादी 8 जुलाई को तिलक और 12 जुलाई को बारात आनी थी, जिसमें वह लड़के के लिए कपड़ा खरीदने के लिए गांव जा रहा था। उसी दौरान किसी ने उसकी हत्या कर शव को फेंक दिया था। इकलौते पुत्र की मौत की घटना ने पूरे गांव को आंख से आंसू निकालने पर मजबूर कर दिया है। मृतक अनूप शुरू से दिल्ली में रहकर पढ़ाई लिखाई कर रहा था। गांव में कम आना जाना था। वह बीएससी की पढ़ाई कर रहा था। 2 साल पहले नेवी की परीक्षा पास करने पर उसकी मां ने इकलौते पुत्र होने के नाते उसे नेवी की नौकरी में जाने से मना कर दी थी। शुरू से अनूप पढ़ाई में तेज तर्रार था, लेकिन वह बहन की शादी में गांव आने के दौरान उसकी हत्या कैसे हो गई, ये बात सोचने पर सब लोग मजबूर हैं।